बच्चों, जब भी हम अपने रिश्तेदारों से, अपने सगे संबंधियों से, अपने मित्रों से मिलते हैं तो पहला सवाल हमारा यही होता है कि आप कैसे हैं और उनका हालचाल जानते हैं। और इसके पीछे जो है एक अभिप्राय ये भी होता है कि उनका स्वास्थ्य कैसा है। बच्चों, आज की वर्तमान परिस्थितियों के संदर्भ में स्वास्थ्य को जानना बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि अभी कोरोना काल में जो है कि हम लॉकडाउन की स्थिति में हैं और स्कूल खुले नहीं हैं, तो इस संदर्भ में भी स्वास्थ्य के बारे में जानना बहुत ज़रूरी हो गया है। बच्चों में से डॉक्टरों का तो मानना यही रहता है कि शारीरिक स्वास्थ्य जो है वो शरीर से संबंधित है, यानी रोग की अनुपस्थिति ही स्वस्थता है। लेकिन डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार यदि देखा जाए तो स्वास्थ्य शरीर की वह स्थिति है जिसमें व्यक्ति जो है पूर्ण रूपेण से शारीरिक, मानसिक और सामाजिक रूप से स्वस्थ हो। और स्वास्थ्य के संबंध में आपने कई सारी कहावतें भी सुनी होंगी, कई सारे स्लोगन भी सुने होंगे, जैसे कि हेल्थ is wealth. और भी आपने सुना होगा पहला सुख निरोगी काया। और भी आपने सुना होगा कि स्वस्थ शरीर में स्वस्थ दिमाग होता है। तो यहाँ पर जो है स्वास्थ्य का मीनिंग क्या है, अस्वस्थता क्या है, रोग क्या है, और फिर हमारे शरीर में ऐसी बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं जिसके ज़रिए जो है हमारा शरीर जो है हमें रोगों से बचाता है, जिसे प्रतिरक्षा या प्रतिरोधकता या इम्यूनिटी कहते हैं। तो आज के इस अध्याय में बच्चों ये सब बातें हम जानेंगे। तो अब असल में स्वास्थ्य के तात्पर्य जानते हैं कि स्वास्थ्य से जो जुड़ी हुई और क्या-क्या बातें हैं। तो दरअसल स्वास्थ्य में जो है एक तो फिजिकली, जैसे हमने अभी बात की कि शरीर की स्वस्थता जो है वो जुड़ती है, इसके साथ-साथ जो है पर्यावरणीय स्वास्थ्य भी है। अब इसका क्या मतलब है कि हमारे चारों ओर का जो वातावरण है वो कैसा होना चाहिए, स्वच्छ एवं स्वस्थ होना चाहिए। और तीसरी बात जो है इससे जुड़ती है मेंटल हेल्थ। अब इसका क्या मीनिंग है, मानसिक रूप से यदि स्वस्थ हैं तो जो भी हम कार्य करते हैं वो बहुत अच्छे से हो पाता है। और, और इसमें एक बिंदु जुड़ जाता है कि सोशल हेल्थ। अब सोशल हेल्थ का मतलब क्या है कि हमारे आसपास का जो वातावरण जिसमें लोग रह रहे हैं, आस पड़ोस है हमारा, वो भी इससे जुड़ा रहता है कि यदि हमारे आस पड़ोस जो हैं वो अच्छे रहेंगे, स्वच्छता का ध्यान देंगे, तो ये प्रभाव जो है हम पर भी पड़ता है। तो असल में जो है हेल्थ से जो जुड़े हुए पॉइंट हैं, फिजिकल हेल्थ है, एनवायरमेंटल हेल्थ है, मेंटल हेल्थ है और सोशल हेल्थ है। इसके साथ साथ एक और हेल्थ का पॉइंट भी जुड़ जाता है, वो है स्पिरिचुअल हेल्थ। यदि मन शांत है तो तो भी जो है हमारा जो भी दैनिक दिनचर्या में जो भी हम काम करते हैं वो पूर्ण रूपेण कहना चाहिए हंड्रेड परसेंट कैपेबिलिटी से संपन्न होता है। तो असल में स्वास्थ्य के मीनिंग से अभिप्राय जो है वो ये सब बातें जुड़ती हैं। बच्चों, जैसे कि हेल्थ के बारे में अभी हमने जाना, और यदि हेल्थ जो है वो हमारे शारीरिक, मानसिक, सामाजिक रूप से जुड़ी हुई है, तो कोई भी व्यक्ति यदि पूर्ण रूपेण से स्वस्थ है तो उसकी जो कार्य क्षमता है वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, पूरे एफर्ट्स के साथ जो है वो अपना परफॉर्म करता है। मान लो किसी का कोई पेशा जो है वो खिलाड़ी है वो, तो वो खिलाड़ी जो है यदि खेल में अपने हंड्रेड परसेंट जो है वो एफर्ट्स देता है, अपनी क्षमता के साथ जो है वो खेलता है, that means वो स्वस्थ है। तो कार्य क्षेत्र में यदि हम जो भी कार्य कर रहे हैं, आ, मतलब जो भी हमारे एफर्ट्स हैं वो पूर्ण रूपेण से दे रहे हैं, तो इसका मीनिंग है कि हम स्वस्थ हैं। अभी हमने जो है स्वस्थ की बात की, तो अब रोग क्या है? तो रोग जो है वो शरीर की वह स्थिति है जिसमें शरीर या उसका कोई एक भाग उसके कार्य में जो है विसंगति या व्यवहार उत्पन्न हो जाता है, और व्यवहार के कारण जो है कोई ना कोई लक्षण जो है वो परिलक्षित होता है, और फिर लक्षणों के आधार पर जो है वो रोग की पहचान होती है। तो अब ये जो रोग हो रहा है शरीर को, उसके कारण क्या है, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जिसके कारण जो है हमारा शरीर जो है वो रोगी होता है, बीमार होता है। तो उसके कारणों की यदि हम बात करें तो पहला जैसे हम बात करते हैं कि पोषक कारक है। अब पोषक कारक का मतलब क्या है कि आप जैसे जानते हैं कि ये बैलेंस डाइट में हम क्या-क्या लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, प्रोटीन है, विटामिन्स है, वाटर है, ये सब जो है बैलेंस डाइट के पार्ट हैं। अब इनमें से कोई भी एक जो है कम ज़्यादा हो जाता है तो इसके कारण जो है वो बॉडी जो है, हमारी हेल्थ जो है वो इफ़ेक्ट होती है, यानी प्रभावित होती है। इसकी चर्चा हम डिटेल में आगे भी करेंगे। दूसरा जो रीज़न है या कॉज है कहा जाए केमिकल, केमिकल एजेंट जो हैं। अब केमिकल एजेंट जो है एक तो है इंटरनली, यानी बॉडी में जो है हार्मोन्स की गड़बड़ी के कारण भी जो है ये हो सकता है। और आउटर में यानी बाहर तरफ से देखा जाए तो जैसे केमिकल एजेंट्स यानी पॉल्यूटेंट्स की यदि बात करें तो उससे भी जो है हमारी हेल्थ जो है प्रभावित होती है। फिर अगला जो कारक है वो क्या है, जैविक कारक। हमारे आसपास के वातावरण में बहुत सारे ऐसे पैथोजेंस हैं, यानी कि विषाणु है, जीवाणु है, कृमि हैं, प्रोटोजोन्स हैं, तो ये भी जो है चूँकि वातावरण में हैं और बहुत सारे सोर्सेज के ज़रिए हमारे शरीर में प्रवेश कर सकते हैं और फिर शरीर को रोगी कर सकते हैं। ये हो गया बायोलॉजिकल फैक्टर। और फिर एक और जो है कारक फिजिकल। फिजिकल कारक में क्या आएगा कि जैसे ताप है, दाब है, आर्द्रता है, ध्वनि है, नमी है, इनके कारण भी जो है हमारा शरीर जो प्रभावित होता है। आप जैसे जानते हैं कि ठंड में बहुत ज़्यादा यदि टेम्परेचर जो है वो कम हो जाता है तो शरीर प्रभावित होता है। गर्मी के दिनों में यदि देखा जाए तो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है, यानी 45, 46 डिग्री, 47, 48 भी हो जाता है, तो तभी भी जो है शरीर प्रभावित होता है। तो इस तरीके से ये जो भौतिक कारक हैं ये शरीर को प्रभावित करते हैं। इसके अलावा यदि और भी देखा जाए, एक ध्वनि है। अब ध्वनि जो है, जैसे आपका आस पड़ोस जो है तेज साउंड में जो है वो गाना सुन रहा है, टीवी चला रहा है, या आप कभी कहीं ऐसी जगहों पर जाते हैं जहाँ पर बहुत तेज़ आवाज़ में जो है आ, कोई प्रोग्राम चल रहा है, तो जब आप घर आते हैं तो आप कहते हैं सिर भारी हो गया। तो ये जो तेज़ आवाज़ थी ये हमारे शरीर को प्रभावित करती है। तो ये भौतिक कारक भी प्रभावित करते हैं। आ, फिर जो है पदार्थों की अधिकता। अब पदार्थों की अधिकता मान लो जैसे ज़्यादा खाना खाते हैं, हमारी जो डाइट है यानी कहना चाहिए जितनी ज़रूरत है शरीर को उससे यदि ज़्यादा खाते हैं तो भी जो है वो शरीर प्रभावित होता है, हेल्थ प्रभावित होती है। जैसे एक एग्जाम्पल है तो मोटापा, ओबेसिटी जो है वो अधिक खाने से, अधिक खाने क्या, जैसे कार्बोहाइड्रेट की चीज़ें यदि ज़्यादा खाते हैं तो वो बॉडी में जो है स्टोर होती जाती है, तो इसके कारण भी जो है हेल्थ प्रभावित होगी। या फिर कह लें कि हार्मोन्स की यदि अधिकता हो गई है बॉडी में तो ये भी जो है एक रीजन हो सकता है हमारे शरीर को, शरीर की जो मतलब जो हेल्थ है उसको प्रभावित करने का। तो इस तरीके से जो हैं ये सारे रीजन्स जो हैं ये हमारे शरीर को प्रभावित करते हैं, हमारे हेल्थ यानी स्वास्थ्य को जो है वो प्रभावित करते हैं। बच्चों अब रोग के प्रकारों की बात करते हैं। तो रोग जो है उसको दो कैटेगरी में बांटा गया है, जैसे कि आप ये देख रहे हैं, एक है जन्मजात रोग और दूसरा है उपार्जित रोग। जन्मजात से क्या मतलब है कि बच्चे को यदि जन्म से पहले यानी अनुवांशिक रूप से जो रोग मिल रहा है वो जन्मजात रोग कहलाता है।
इसका मतलब है कि ये जो जन्मजात रोग है वो अनुवांशिक रोग है और ये जो है जनक से संतति में आते हैं। इसके बारे में आपने जो पहला चैप्टर यानी फिफ्थ चैप्टर है उसमें भी आपने जो है वंशागति के सिद्धांत के अंतर्गत आपने पढ़ा होगा। तो जन्मजात रोग में क्या उदाहरण आ सकता है? हीमोफीलिया है, कलर ब्लाइंडनेस है, एल्केप्टोन्यूरिया है, फिनाइल कीटोन्यूरिया है। तो ये जन्मजात रोग हैं जो पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग यानी जनक से संतति तक पहुंचते हैं और ये जेनेटिकली जो है वो ट्रांसफ़र होते हैं। अब दूसरा जो प्रकार है उपार्जित, इसका क्या मतलब है? ये एक्वायर्ड है, यानी जन्म के बाद जो है ये होता है और बाहर के वातावरण से प्रभावित होकर जो है ये रोग हो सकते हैं। अब इनके भी प्रकारों की बात करें तो दो मेजर कैटेगरी में इनको भी डिवाइड किया गया है। एक है संक्रामक है और दूसरा है असंक्रामक, यानी कि एक कम्युनिकेबल डिसीज है एंड दूसरी जो है नॉन कम्युनिकेबल डिसीज। तो जो कम्युनिकेबल डिसीज है या इसको इन्फेक्टियस डिसीज भी कहते हैं। जैसे मैंने पहले भी बात की कि हमारे चारों ओर के वातावरण में जो है बहुत सारे रोग जनक हैं यानी पैथोजेंस हैं, और ये पैथोजेंस जो हैं बैक्टीरिया है, वायरस है, प्रोटोजोन्स हैं, हेलमिन्थिस हैं, फंगस है। तो ये जो है क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, यानी बीमारी को जो है एक व्यक्ति से यानी रोगी व्यक्ति जो है से जो है वो स्वस्थ व्यक्ति तक जो है वो इनके ज़रिए जो है वो पहुंचती है। तो ये हो गया कम्युनिकेबल, यानी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति जो है वो संचरित होगा, तो ये कम्युनिकेबल हो गया। दूसरा जो है नॉन कम्युनिकेबल यानी असंक्रामक, और ये जो बीमारी है ये उसी व्यक्ति तक ही सीमित रहती है। अब इसके भी और प्रकार हैं, जैसे कि डिजेनरेटिव डिसीज। अब डिजेनरेटिव माने हसित, यानी जैसे कोई शरीर का कोई अंग जो है ढंग से काम नहीं कर रहा है, जैसे कि ये हमारी लाइफ स्टाइल कह लो, हमारा खान पान कह लो, जिसके कारण जो है हमारा हार्ट जो है वो इफ़ेक्ट होता है और जिसके कारण जो है आपने high blood pressure, low blood pressure का आपने नाम सुना होगा। तो ये जो है डिजेनरेटिव डिसीज में आता है। ऐसे ही मधुमेह है यानी डायबिटीज़ है, ये भी क्या होता है कि एक रीज़न इसका एक हो सकता है कि वो जेनेटिकली आता है, यानी कि पेरेंट टू ऑफस्प्रिंग ये ट्रांसफ़र होता है, और दूसरा रीज़न होता है हमारी लाइफ स्टाइल यानी हमारे खाने पाने खाने पीने का जो तरीका है। जैसे मैंने पहले भी बात की थी कि यदि कार्बोहाइड्रेट यदि ज़्यादा हो जाता है हमारी बॉडी में तो ये हेल्थ को प्रभावित कर सकता है। तो इसी तरीके से जैसे कि मधुमेह में एक्चुअली क्या होता है कि जो हम लोग कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, ग्लूकोज लेते हैं, जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज है उसमें जो है इंसुलिन जो पैनक्रियास के थ्रू जो सीक्रेट होता है, ये हार्मोन है, ये इंसुलिन जो है जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज है उसको ग्लाइकोजन में जो है बदल देता है और उसको जो है वो लीवर में स्टोर हो जाता है। तो जब ज़्यादा मात्रा में ग्लूकोज हो जाता है बॉडी में एंड उतने आ, कहना चाहिए मात्रा में यदि इंसुलिन सीक्रेट नहीं हो रहा है तो वो एक्स्ट्रा ग्लूकोज जो है वो ब्लड में उसका लेवल जो है वो बढ़ जाता है और ये ही जो रीज़न है वो डायबिटीज़ का बनता है। तो ये भी जो डिजीज़ है वो असंक्रामक यानी नॉन कम्युनिकेबल है, यानी ये उसी व्यक्ति तक सीमित रहती है। अब आगे बात करें एलर्जी की, तो ये जो है बाहरी वातावरण में आ, को किसी किसी को किसी चीज़ से, जैसे किसी को डस्ट से, आ, किसी को जैसे पॉलन ग्रेन बारिश के दिनों में जो है वो एटमॉस्फेयर में जो फैले रहते हैं उसके थ्रू भी एलर्जी होती है, या फिर आ, किसी चीज़ को खाने से भी किसी को एलर्जी होती है। तो ये एलर्जी भी है जो नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़ है। और फिर कैंसर है, ये जो है अनियमित ऊतकों की वृद्धि है, ये भी एक इसका प्रकार है। और फिर है डिफिशियंसी डिसीज। अब डिफिशियंसी का मतलब क्या, हीनता जन्य। जैसे हमने बात की थी कि हमारे बैलेंस डाइट में जो है वो protein, carbohydrate, fat, vitamins, minerals रहते हैं। तो यदि किसी एक चीज़ की कमी हो गई, मान लो जैसे आप छोटी क्लासेस में भी पढ़े होंगे, विटामिन ए की कमी है तो नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है, बी की कमी है तो बेरी बेरी हो जाता है, सी की कमी है तो स्कर्वी हो जाता है, और डी की कमी है तो रिकेट्स हो जाता है, या फिर आयोडीन की कमी है तो गॉइटर हो जाता है, या फिर कैल्शियम की कमी है तो वो बोन्स जो हैं वो उसको प्रभावित करती हैं, यानी कि कहना चाहिए जो बोन स्ट्रांग होती है वो कैल्शियम फास्फोरस की प्रेजेंस में ही होती है, लेकिन इसकी कमी जो है ये भी ये आ, हो सकता है कि आर्थराइटिस का प्रॉब्लम आ जाए। तो इस तरीके से ये जो है किसी आ, पार्ट की यानी भोजन में जो भी तत्व हैं उसकी यदि कमी हो जा रही है तो उसके कारण ये हो सकता है। और एक और जो है उसकी मैं बात ज़रूर करना चाहूँगी, और आज के संदर्भ में युवा पीढ़ी के संदर्भ में जो है ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये है सामाजिक रोग, सोशल डिसीज। अब इसका क्या मीनिंग है?
ये शायद आप पहली बार सुन रहे होंगे कि सामाजिक रोग भी हो सकता है क्या। असल में इसमें जो इंक्लूडेड है वो है शराब लेना, ड्रग्स का सेवन करना, और इस चैप्टर में आगे जो है हम इसको अच्छे से ही पढ़ेंगे। तो ये क्या होता है कि देखा देखी का माहौल रहता है, मतलब फ्रेंड्स को देखा, फिल्मों में देखा, एडवर्टाइज में देखा, अपने से किसी बड़े को देखा, तो इसकी शुरुआत हो जाती है शराब लेना, बीड़ी सिगरेट पीना या ड्रग जो है चरस, गांजा, अफीम है उसको लेना। तो ये सामाजिक रोग कहलाता है क्योंकि ये एक दूसरे से आ, को देखकर ये इसकी शुरुआत होती है। और आ, कहना चाहिए शुरुआत इस तरीके से होती है कि इसको पहले ट्राई कर लेते हैं, देखते हैं इसमें क्या चीज़ है, और ये जो है आगे चल के आदत बन जाती है और वो एक रोग का रूप ले लेती है, यानी हमारे शरीर को वो बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है। तो इस तरीके से आ, हमने जो बात की ये रोग के प्रकारों की बात की, इसमें कम्युनिकेबल और non communicable non communicable disease की बात की। अब इसकी जो है यानी जो communicable and non communicable disease है इसके बारे में हम जो है अगले हिस्से में देखेंगे। बच्चों अब हम कम्युनिकेबल डिसीज या इन्फेक्टियस डिसीज की बात करते हैं। जैसे कि हमने पहले बात की थी कि ये जो डिसीज है वो जो है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचरित होती है और इसके लिए कोई ना कोई एजेंट्स होते हैं यानी पैथोजेंस होते हैं जिस जिसके ज़रिए जो है ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलती है। इनके जो है यदि ये रोगजनक यानी पैथोजेंस जो हैं किसी पोषक में यदि नहीं रहते हैं तो ये इनके लिए कोई एक रिजर्वायर होता है यानी संग्राहक होता है और इसके ज़रिए जो है फिर वो दूसरे में फैलते हैं। अब हम इनके ट्रांसमिशन की यानी संचरण की बात करते हैं कि ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक यानी रोगी व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति तक जो है वो कैसे पहुंचते हैं, इनका संचरण कैसे होता है। तो ये दो तरीके हैं, एक है डायरेक्ट और दूसरा है इनडायरेक्ट। तो जैसे यदि डायरेक्ट डायरेक्ट की बात यदि हम करते हैं तो यदि ये इन्फेक्टेड जो पर्सन है इसके यदि सीधे कांटेक्ट में यदि हेल्दी पर्सन आ रहा है तो उससे उसको हो सकता है। तो ऐसे जो होने वाली बीमारियां हैं वो है स्मॉल पॉक्स है, चिकन पॉक्स है, खसरा है। तो ये जो है डायरेक्ट कांटेक्ट से फैलता है। अब दूसरी बात जो करते हैं वो थूक है, छींक है या सांस के द्वारा जो है वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में वो फैलती है। इससे होने वाली कौन-कौन सी बीमारियां हैं, तो ये जो है सर्दी, आप जानते हो यदि आपके किसी दोस्त को या पड़ोसी को या घर में किसी को होती है तो बहुत ज़्यादा चांसेस जो है वो ट्रांसफ़र होने के होते हैं और हेल्दी व्यक्ति को भी जो है ये कॉमन कोल्ड जो है वो हो जाती है।
और टीबी भी जो है वो इसके ज़रिए होती है, यानी कि तपेदिक यानी ट्यूबरकुलोसिस। और अभी भी आप जैसे कोरोना वायरस के बारे में भी जान रहे हैं तो ये हवा के द्वारा जो है वो फैल रहा है। तो थूक, छींक, सांस या हवा के द्वारा जो ये फैलते हैं, ये डायरेक्ट ट्रांसमिशन है। फिर एक और बात करते हैं कि मृदा संपर्क से, तो आ, मतलब मृदा मिट्टी जो है, यदि कहना चाहिए कि आ, वो उसके थ्रू जो है ब्लड पॉइजनिंग है और टेटेनस है, ये दो बीमारियां जो है यदि वहाँ पर यदि वो रोगाणु पैथोजेंस जो हैं उपस्थित हैं और उसके ज़रिए जो है वो एक हेल्दी पर्सन में आ जा रहे हैं तो इसके ज़रिए ये होता है। एक और रीज़न है माता से गर्भ में बच्चे के बच्चे को जो है वो ट्रांसफ़र होता है। ये एड्स के विषाणु जो है, एचआईवी जो है, यदि मादा जो है यदि वो इन्फेक्टेड है तो वो ब्लड के थ्रू जो है, प्लेसेंटा के थ्रू जो है वो बच्चे में वो वायरस जो है वो पहुंच सकते हैं। तो ये एक रीज़न है ट्रांसमिशन का। तो ये तो बात हुई कि डायरेक्टली इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन को कैसे ट्रांसमिट होगा। दूसरा जो रीज़न है वो इनडायरेक्टली है। अब इनडायरेक्टली में क्या आएगा, जैसे कि कीटों के ज़रिए, जैसे हमने मच्छरों के ज़रिए कुछ बीमारियों के नाम आपने सुने होंगे, मलेरिया है, डेंगू है, ये जो है मच्छरों के द्वारा फैलती हैं। तो ये जो कीट है या फ्लाई है, मक्खियों के ज़रिए भी फैलता है, तो ये जो कीट हैं ये उनके इंटरमीडिएट होते हैं, तो इनके ज़रिए जो है वो हेल्दी पर्सन तक वो पहुंचते हैं। आगे हम मलेरिया के बारे में डिटेल में जानेंगे। तो ये कीटों के ज़रिए होता है। टाइफाइड भी जो है वो फ्लाइस जो है दूषित जगह पर यानी गंदे जगह पर बैठती हैं और भोजन पर यानी पानी पर भी आती हैं, तो वो भोजन और पानी जो है वो दूषित हो जाता है और इनके जो है पैथोजेंस जो हैं वो बॉडी में प्रवेश कर सकते हैं। फिर एक और जो है थ्रू एयर के है, तो इसके ज़रिए जो है वो चेचक और खसरा जो है ये बीमारियां हो सकती हैं। और एक और बात है कि अस्वच्छ या गंदे हाथों से भी यदि हम कोई चीज़ खाते हैं तब भी बहुत सारे चांसेस होते हैं कि ये पैथोजेंस जो हैं हमारे अंदर में एंटर करते हैं। तो दरअसल जो मुख्य साधन है हमारे शरीर के अंदर इनका प्रवेश करने का, वो पहला तो है हवा के द्वारा, दूसरा है पानी के द्वारा और तीसरा है भोजन के द्वारा। तो यदि ये ये माध्यम है, इनके ज़रिए यदि शरीर में पैथोजेंस जो हैं वो पहुंच जा रहे हैं, ठीक है हमारे बॉडी में ऐसी व्यवस्थाएं हैं, इम्यूनिटी पावर है, तो जिसके कारण जो है ये हमारे बॉडी का सिस्टम जो है उनसे रोगजनक से यानी पैथोजन से लड़ता रहता है।
ये लड़ाई जो है वो चलती रहती है और इसमें जो है यदि हमारे बॉडी का इम्यून सिस्टम अच्छा है तो हम, हमारी जो है रोगों से बचाव हो जाता है। लेकिन यदि इम्यूनिटी पावर कम है तो यदि उनकी संख्या ज़्यादा है यानी पैथोजेंस की संख्या ज़्यादा है तो हमारा शरीर जो है यानी स्वास्थ्य जो है वो प्रभावित होता है और कोई ना कोई उनके ज़रिए जो है वो रोग हो सकता है। बच्चों, अब हम कम्युनिकेबल डिसीज़ जो फैलाने वाले पैथोजेंस हैं उनकी जो स्टेजेस हैं, स्टेजेस ऑफ कम्युनिकेबल डिसीज है उसकी बात करते हैं। तो जनरली जो है संक्रामक रोग फैलाने वाले जो पैथोजेंस हैं वो एक तरीके का विष उत्पन्न करते हैं शरीर में, जिसके कारण जो है वो रोग होता है। और देखा जाए तो अलग-अलग पैथोजेंस के जो हैं वो रोग जो अलग-अलग पैदा करते हैं वो अलग-अलग हैं, लेकिन जो उनकी जो अवस्थाएं हैं वो लगभग जो है वो समान होती हैं। उन्हीं अवस्थाओं की अभी हम बात करते हैं। तो जैसे पहली अवस्था जो है इनक्यूबेशन पीरियड की है। इस पीरियड में जैसे कोई पैथोजेंस जो है शरीर में प्रवेश करता है तो ये विष उत्पन्न करने के साथ-साथ ये अपनी संख्या भी बढ़ाते जाता है। अभी जैसे कोरोना वायरस की ही बात कर लें तो मान लो ये एयर के थ्रू, किसी कांटेक्ट के थ्रू जैसे बॉडी में यदि प्रवेश कर लिया है तो सबसे पहले जो है ये अपनी संख्या बढ़ाते हैं, यानी ये रिप्लिकेशन के थ्रू जो है वायरस जो है वो उसका जेनेटिक मटेरियल जो है वो रिप्लिकेट हो रहा है, तो उसके ज़रिए वो अपनी संख्या बढ़ाते रहते हैं। तो ये इंक्यूबेशन पीरियड होता है। फिर सेकेंड जो पीरियड है वो ऑनसेट पीरियड है। अब इस पीरियड में जो है वो बहुत ज़्यादा इनकी संख्या बढ़ते जाती है, बढ़ते जाती है और एक पर्याप्त मात्रा में कह लें कि वो उनकी जब संख्या बढ़ जाती है तब ये रोग फैलाने की स्थिति में आ जाते हैं, यानी बहुत ज़्यादा जो है कहना चाहिए रोग के लक्षण जो हैं वो दिखने लग जाते हैं और इनका प्रकोप जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अब तीसरी बात करें कि क्लाइमेक्स पीरियड क्या है। ये अंतिम चरम बिंदु रहता है जहाँ पर जो है इनकी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और कहना चाहिए एक क्रिटिकल कंडीशन बॉडी में आ जाती है, जिसके कारण जो है कि बहुत ज़्यादा जो है वो कमज़ोरी लगने लगती है, थकान लगने लगती है और ये लक्षण जो है पूरे के पूरे उभर के आ जाते हैं। कुछ बीमारियों के ज़रिए हम इन चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे, जैसे एड्स है, मल, मलेरिया बीमारी है या कैंसर है, उसके ज़रिए हम इन चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे। तो ये क्लाइमेक्स पीरियड है और फिर है डिक्लाइन पीरियड। तो अब जब एक क्लाइमेक्स यानी अंतिम चरम बिंदु पर जब वो रोग पहुंच जाता है, यानी रोगाणु की अवस्था जब पहुंच जाती है, तो उसके बाद जो है वो डिक्लाइन होने लगता है, यानी कि उसका प्रकोप जो है वो कम होने लगता है।
अब इस अवस्था में जो है जब कम होने लगता है तो रोगी को कुछ खाने की इच्छा होती है, घूमने फिरने की इच्छा होती है, लेकिन इस अवस्था में भी जो है जो डिक्लाइन पीरियड है इसमें ये कम होते जाता है। तो कम तो हो रहा है लेकिन फिर भी जो है रोगाणु जो है कुछ मात्रा में शरीर में मौजूद रहते हैं। तो लास्ट जो है पीरियड ऑफ कन्वलेसेंस है, इसमें क्या होता है, अब ये है तो सही रोगाणु बहुत थोड़ी मात्रा में प्रेजेंट रहते हैं, यदि सावधानी नहीं बरती गई तो फिर से इनका प्रकोप हो सकता है। तो इसलिए जब डॉक्टर जब दवाइयाँ देते हैं, उनके जो प्रिस्क्रिप्शन में लिखा रहता है एंटीबायोटिक्स हैं, जो डे बाय डे जो जो दवाइयाँ देते हैं, तो यदि मान लो हम लोग एंटीबायोटिक जो दी रहती हैं वो यदि हम प्रॉपर नहीं ले पाते हैं, मान लो जैसे मॉर्निंग एंड नाइट का दो डोज दिया गया है तो हम नहीं ले रहे हैं, तो दूसरे दिन क्या होता है, तो उन रोगाणुओं की संख्या जो है बढ़ जाती है। और यदि जो फाइव डेज़ का सेवन डेज़ का यदि हमने वो कंप्लीट नहीं किया तो कुछ ना कुछ मात्रा में यदि शरीर में उपस्थित है तो फिर से यदि जब वो परिस्थितियां सामने आ जाती हैं तो फिर से उनकी संख्या जो है बढ़ सकती है और फिर से वही रोग जो है फिर से दोबारा हो सकता है। तो इस तरीके से सारे जो संक्रामक रोग के जो पैथोजेंस हैं उनकी स्टेजेस जो कह लें कि लगभग वो इसी तरह की पांच स्टेजेस से जो है वो गुजरते हैं।